इसमें तो खर कुछ सोचने की बात ही नहीं है, भारत जीतता आया है और भारत ही जीतेगा. जीत हमारी पक्की है. मुझे विराट कोली और रोहित शर्मा, उनसे बहुत उम्मीदें हैं. नमस्कार, मेरे नाम है प्रदीप उम्मार और आप देख रहे हैं लोग मतिंदी. ICC Cricket World Cup में भारत बनाम पाकिस्तान का महा मुकाबला आज आनी 14 अक्टूबर को एमदाबाद के नरिंदे मोधी स्टीडिम में होने वाला है. इस मैच से जोड़ी कुछ बाते हैं जो हम आपको बताना चाहते हैं, जैसे कि क्या आज शो मनगिल मैच में खेल पाएंगे या नहीं वो रिकवर कर पाएंगे, मैच में क्या बारिश होगी या नहीं होगी, क्या प्लेंग 11 टीम क्या हो सकती है, टॉस को जीते का, तो शुर इस मैच को देखने वाले जो ऑडियन्स है दुजधर शक है, वो काफी मातरा में आने वाले हैं, तो खर कुछ सोचने की बात ही नहीं है, भारत जीता आया है, भारत ही जीतेगा, ये बिलकुल, भारत ही जीतेगा, ये 101 परसंट है, भारत जीतेगा, और पूरी टीम का हो गया है, सबके साथ से ही भारत जीतेगा, पूरी उमीदे हैं भारत से, और मुझे कोई शकी नहीं है, भारत जीता है, जीतेगा, भारत का वंडे का इतियास वर्ल्ड कप का जो है, उसमें ये है कि भारत ने पाकिस्तान को साथ बार वंडे में वर्ल्ड कप में हराया है, तो वहीं पर ही पाकिस्तानी टीम इस इत्यास को बनाने से फिर से रोखना चाहेगी. वहीं आपको बता दे कि भारत और पाकिस्तान अपने पिछले दोनों मैश ही जीत के आए हैं, तो आज दोनों टीमों की जो प्लेश से काफी जादा एकसाइटेड होंगे और दोनों ही चाहेंगे कि हम जीत जाएं. आपको पता दे कि सुमन किल जिनको डेंगू को गया था जो पिछले मैश नहीं खेल पाएते, आज वह शायद खेल सकते हैं. उमीद जाता ही जा रही है कि वो ठीक हो चुके हैं और आज का मैच जो महा मुकाबला है, आज का मैच वो खेलेंगे. अब वो टॉस होने के बाद ही पता चलेगा कि क्या वो फिट हैं ये मैच खेलने लायक या नहीं वो तो तब ही पता चलेगा लेकिन उम्मीद जता ही जा रही है कि रोई चर्मा और शुबन गेर आज ओपनिंग करेंगे चलेगा आपको बता देते हैं कि क्या आज के मैच में जो बताया जा रहा था कि बारिस आएगी या नहीं आएगी तो हम आपको उसके बारे में बता दे कि ऐसा कहा जा रहा था कि आज के दिन बारिस हो सकती है लेकिन ऐसा अब नहीं है हां हलके फुलके बादाल जरूर हो सकते जब मैच होएं लेकिन बाइश नहीं होगी तो ऐसे में मैच का जो रोमांच है वो बरकरार रहेगा और लोग जो पब्लिक है और जो आईगी इस मैच को देखने के लिए वो काफी ज्यादा एकसाइटेड मैच देखने को बिल्कुत तयार होगी चलिए इसी बीच आपको बता दे कि क्या हो सकती है प्लेइंग 11 दोनों टीमों की सबसे वेरे बात करते हैं इंडिया की तो रोईश शर्मा इशान किसन विराट कोली श्रेश ऐयर केल राहूल हार्दिक पांडिया रविं नाम उलहक बाबाराजम मुहम्मद रिज्वान शहूद शकिल इफ्तिकार एहमद शादाब खान मुहमद नवाज हसन अली शाहिन शाह अफ्रिदी हरिस रौफ तो आपको क्या लगता है कि आज का मैच कैसा रहने वाला है कि आप भी इस मैच को लेकर काफी जादा एक्साइ